Hello friend and welcome to exam tips. आज का क्वेश्चन ऑफ द डे बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और लगातार एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक नाव आठ घंटे में धारा के प्रतिकूल 20 किलोमीटर और धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर चलती है। पाँच घंटे में यह धारा के प्रतिकूल 15 किलोमीटर और धारा के अनुकूल 22 किलोमीटर जाती है। शांत जल में नाव की चाल ज्ञात कीजिए। हमें यहाँ पे दो क्रियाएं दी हुई हैं, एक बार वो आठ घंटे में इतना चल रहा है और दूसरी बार पाँच घंटे में इतना चल रहा है। हमने क्या किया कि नाव की चाल हमने हमें दी नहीं, वो हमसे पूछ रहा है, तो नाव की चाल यक्स मान ली और धारा की चाल हमने वाई मान ली। ठीक है, अब क्या है, अगर हम सिंपल तरीके से देखते हैं कि अगर अनुकूल जा रही हैं तो चालें जुड़ जाती हैं और अगर प्रतिकूल जा रही हैं तो चालें घट जाती हैं। यानी कि जब हम अनुकूल जा रहे हैं, पहले हम प्रतिकूल जा रहे हैं कितना, बीस किलोमीटर, बीस किलोमीटर प्रतिकूल जा रहे हैं, कितनी चाल से जाएंगे, प्रतिकूल जा रहे हैं, यक्स माइनस वाई हो जाएगा यहाँ पे। और अगली क्या है, चवालीस किलोमीटर जा रहे हैं, ये अनुकूल जा रहे हैं, हम इस चाल से जाएंगे, यक्स प्लस वाई से जाएंगे, कितने घंटे में टोटल, आठ घंटे में। ठीक है, अगर हम दूसरी इक्वेशन देखें तो क्या बनेगी हमारी, वो बनेगी कि पंद्रह किलोमीटर हम प्रतिकूल जा रहे हैं तो पंद्रह बटे एक्स माइनस वाई और यहाँ पे बाईस बटे एक्स प्लस वाई। अब हम इस यहाँ पे हमको इसके बाद इसको इक्वेशन सॉल्व करने नहीं लग जाना है। ठीक है, यहाँ से हमारा एक जो ट्रिक होती है कि अगर हम यहाँ पे इन दोनों नंबर्स को देखें और इसके इसके नंबर्स को देखें, तो अगर हम इसको इसको देखते हैं 44 और 22, तो इसका जो मासा होगा, एच सी एफ होगा, वो कितना होगा। तो अगर 44 और बयालीस बाईस का मासा कितना निकलेगा, ग्यारह होगा। ठीक है, अगर हम ग्यारह एक्स, तो ग्यारह जो मासा निकल के आया, हम इसकी वैल्यू मानते हैं कि ग्यारह ये निकल के आया। ठीक है, यहाँ पे टिक ट्रिक ये काम करेगी। ठीक है, एक्स प्लस वाई बराबर ग्यारह निकल के आया, यानी कि ग्यारह से अगर हम इसको काटें कितनी बार, चार बार, यानी कि चार घंटे लग रहा है, चार घंटे इधर लग रहा है, टोटल आठ घंटे लग रहा था तो चार घंटे इधर भी लग रहा होगा, यानी कि चार घंटे बीस किलोमीटर में, यानी कि एक्स माइनस वाई कितना निकल के आया, पाँच, क्योंकि ये चार घंटे में इसको काट कवर कर रहा है। ठीक है, तो यानी कि एक्स माइनस वाई पाँच निकल आया और एक्स प्लस वाई ग्यारह निकल के आया, एक्स प्लस वाई ग्यारह और एक्स माइनस वाई पाँच। नाव और धारा की चालों का योग ग्यारह निकल के आया और उनका अंतर कितना निकल के आया, पाँच निकल के आया। नाव की चाल हमसे पूछ रहा है, इसको जोड़ के आधा कर देंगे। ठीक है, आधा कर दिया, यक्स बराबर कितना, आठ, यानी कि जो हमारी नाव की चाल निकल के आई वो आठ किलोमीटर प्रति घंटे निकल के आई। ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। लाइक से सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।